नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है साहित्य सौंदर्य। साहित्य सौंदर्य में पिछली बार हम सीबीएसई के प्रश्न पत्र का व्याकरण भाग पढ़ चुके हैं कक्षा 10वीं हिंदी बी पाठ्यक्रम के लिए, और आज हम सीबीएसई के प्रश्न पत्र का अगला भाग जो कि साहित्य पर आधारित है उसे पढ़ने जा रहे हैं। हमारे समक्ष है प्रश्न क्रमांक सात। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्पों का चयन कीजिए। चार प्रश्न हैं कुल। तो कविता कुछ इस प्रकार है। कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। सांस थमती गई, नब्ज जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया। कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। मरते मरते रहा बाकपन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। जिंदा रहने के मौसम बहुत हैं मगर जान देने की रुत रोज आती नहीं। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करें, वो जवानी जो खूह में नहाती नहीं। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। प्रश्न एक है, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। पंक्ति में सर किसका प्रतीक है? स्वाभिमान का सही लगता है। सिर का प्रतीक तो नहीं है। प्रतीक का अर्थ होता है किससे सिंबलाइज्ड कर रहा है, यह शब्द किसकी ओर इशारा कर रहा है। तो घमंड का भी नहीं हो सकता, पराक्रम का हो सकता है। तो देखते हैं पराक्रम या स्वाभिमान दोनों में से कौन सा उचित उत्तर है। दो को हमने होल्ड पर रखा है। ऐसी स्थिति में जब आपको दोनों उत्तर सही लगे तो एक बार फिर से आपको प्रश्न को पढ़ना चाहिए। सर हिमालय का हमने न झुकने दिया, इस पंक्ति का अर्थ है कि हमने हमारे देश के स्वाभिमान को नहीं झुकने दिया, तो स्वाभिमान उचित विकल्प होगा। तो इसलिए हम विकल्प स्वाभिमान को चुनते हैं और पराक्रम को कर देते हैं गलत। अगला प्रश्न है, पद्यांश में बांकपन किसका प्रतीक है? बांकपन का अर्थ वैसे तो वक्रता होता है, किंतु हम रखते हैं इसे होल्ड पर। अद्भुत तो नहीं होता, छवि भी नहीं होता, बेमिसाल भी सही लग रहा है। तो अब यहाँ फिर से प्रतीक पूछा है। बांकपन का यदि शब्दार्थ पूछा होता तो हम लिखते वक्रता, लेकिन यहाँ पर शब्दार्थ नहीं पूछा, यहाँ पर पूछा गया है प्रतीक, यह किसका प्रतीक है? तो हम लिखेंगे बेमिसाल का। मरते मरते भी अपने बेमिसाल कारनामे सैनिक यहाँ करता है। बेमिसाल अर्थात जिसका कोई उदाहरण ना दिया जा सके, ऐसे कारनामे मरते मरते भी यहाँ पर सैनिक करता हुआ जा रहा है, तो बेमिसाल उचित उत्तर है। धरती के दुल्हन बनने से क्या तात्पर्य है? दुल्हन की भांति शर्मा रही है, तो धरती शर्मा कैसे सकती है? ये हो गया गलत। सैनिकों के खून से नहा गई है, यह है उचित, किंतु हम आगे पढ़ेंगे।
बलिदान से गौरवान्वित हो रही है तो दुल्हन गौरवान्वित नहीं होती, इसलिए इसे हम कर देते हैं क्रॉस। दुल्हन के भांति अपने प्रियतम की ओर आंस से देख रही है, ये भी नहीं है। तो उचित उत्तर हुआ सैनिकों के खून से नहाकर धरती ऐसी लग रहा है मानो लाल रंग के जोड़े में दुल्हन की तरह सजी हो। सर पर कफन बांधने का अर्थ है बलिदान के लिए तैयार होना, सही है। मरने की कोशिश करना गलत है। अपने लिए जान की बाजी लगाना गलत है। लोगों को दिखाना कि हम मरने से नहीं डरते, तो यहाँ दिखावे की कोई बात नहीं है, ये शूरवीर सैनिक हैं, तो ये विकल्प भी हो जाता है गलत। अपने पुराने विकल्प की ओर फिर से आ जाते हैं हम, जो कि हमने चुना था बलिदान देने के लिए तैयार होना, सिर पर कफन बांधना अर्थात बलिदान देने के लिए तैयार होना। तो ये हुआ सही उत्तर। हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक आठ। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्पों का चयन कीजिए। हमारे जीवन की रफ्तार बढ़ गई है, यहाँ कोई चलता नहीं बल्कि दौड़ता है, कोई बोलता नहीं बकता है। हम जब अकेले पढ़ते हैं तब अपने आप से लगातार बड़बड़ाते रहते हैं। अमेरिका से हम प्रतिस्पर्धा करने लगे हैं। एक महीने में पूरा होने वाला काम एक दिन में पूरा करने की कोशिश करने लगे हैं। वैसे भी दिमाग की रफ्तार हमेशा तेज़ ही रहती है, उसे स्पीड का इंजन लगाने पर वह हजार गुना अधिक रफ्तार से दौड़ने लगता है। फिर एक क्षण ऐसा आता है जब दिमाग का तनाव इतना बढ़ जाता है और पूरा इंजन टूट जाता है। यही कारण है जिससे मानसिक रोग यहाँ बढ़ गए हैं। अक्सर हम या तो गुजरे दिनों की खट्टी मीठी यादों में उलझे रहते हैं, या भूतकाल में रहते हैं, या तो भविष्यकाल में। असल में दोनों ही काल मिथ्या हैं। एक काल चला गया है और दूसरा अभी आया नहीं है। हमारे सामने जो वर्तमान क्षण है वही सत्य है, उसी में जीना चाहिए। चाय पीते पीते उस दिन दिमाग से भूत और भविष्य दोनों काल उड़ गए थे। केवल वर्तमान क्षण सामने था और वह अनंत काल जितना विस्तृत था। इस प्रकार यह गद्यांश लिया गया है झेन की देन पाठ से, जिसमें मनोरुग्णता या मानसिक रोगियों की संख्या जापान में क्यों बढ़ गई है, इस पर लेखक ने विचार किया है। आइए तो देख लेते हैं इसके प्रश्न किस प्रकार हल किए जाएं। गद्यांश में मानसिक रोगों के बढ़ने का क्या कारण बताया गया है। अमेरिका से प्रतिस्पर्धा करना ठीक लग रहा है। तेज रफ्तार से दौड़ते दिमाग का तनाव सही है। सामर्थ्य से अधिक कार्य करने का दबाव सही है। खट्टी मीठी यादों में उलझे रहना ये भी सही है। हमें सारे ही सही लग रहे हैं। अब ऐसी स्थिति में सबसे सही कौन सा है यह देखते हैं। तो मानसिक रोगों के बढ़ने का कारण अमेरिका से प्रतिस्पर्धा करना तो नहीं हो सकता। प्रतिस्पर्धा जो है सही भावना से की जाए तो यह भी उचित है, प्रतिस्पर्धा कोई अनुचित विकल्प नहीं है। तेज रफ्तार से दौड़ते दिमाग का तनाव का बढ़ जाना, ये ज़्यादा सही लग रहा है। सामर्थ्य से अधिक कार्य करने का दबाव दिमाग पर बनाना, ये भी उचित लग रहा है। खट्टी मीठी यादों में उलझे रहना, ये गलत है। अब हम आते हैं, दो विकल्प हमने फिर होल्ड पर रखे हैं और वो है तेज रफ्तार से दौड़ते दिमाग का तनाव और सामर्थ्य से अधिक कार्य का दबाव। ऐसी स्थिति में जब दो विकल्प हमें सही लगे तो एक बार फिर प्रश्न पढ़ना चाहिए। गद्यांश में मानसिक रोगों के बढ़ने का कारण क्या बताया गया है? सामर्थ्य से अधिक कार्य करने का दबाव, तेज रफ्तार से दौड़ते दिमाग का तनाव। यस, सामर्थ्य से अधिक कार्य करने का दबाव जो है अनुचित हो जाता है क्योंकि बात दिमाग की यहाँ नहीं की गई है। हम लेते हैं विकल्प तेज रफ्तार से दौड़ते दिमाग का तनाव। तो दिमाग की बात हो रही है तो मानसिक रोगी जो है तेज रफ्तार से दौड़ते दिमाग के कारण मनोरुग्णता यहाँ बढ़ती जा रही है। यह हुआ उचित विकल्प। जीवन की रफ्तार बढ़ने का अर्थ है प्रतियोगी होना, नहीं। दूसरों को हराना, नहीं। तीव्र गति से कार्य का निष्पादन करना, सही है। जल्दी बूढ़ा होना गलत है, बिल्कुल ही अनुचित है। तो इस तरह हम स्पष्ट रूप से यहाँ उत्तर हमें मिलता है तीव्र गति से कार्य का निष्पादन करना, अर्थात जीवन की रफ्तार बढ़ा दी है हमने, अर्थात हम बहुत तेज गति से कार्य को करना चाह रहे हैं। दोनों ही काल मिथ्या हैं, इसका तात्पर्य है समय सदा सत्य नहीं रहता। होल्ड पे रखते हैं, समझ में तो नहीं आ रहा कुछ। दोनों ही काल झूठे हैं, ये तो गलत है। व्यक्ति का नियंत्रण केवल वर्तमान पर रहता है, ये भी सही लग रहा है। व्यक्ति को खट्टी मीठी यादों में नहीं रहना चाहिए, यह भी गलत है। तो दो विकल्प हमने होल्ड पर रखे हैं, समय सदा सत्य नहीं रहता, यह भी अब गलत लग रहा है। अब स्पष्ट रूप से हमारे समक्ष एक उत्तर उभर कर आता है और वह है व्यक्ति का नियंत्रण केवल वर्तमान पर रह सकता है, कि हम वर्तमान काल को नियंत्रित कर सकते हैं, भूत और भविष्य दोनों ही काल हमारे हाथ में नहीं है। यही इसका तात्पर्य है। दिमाग पर स्पीड का इंजन क्यों लगाया जाता है? इसके विकल्प हैं अमेरिका से प्रतिस्पर्धा करने के लिए, ठीक लगता है। दौड़ने की गति बढ़ाने के लिए, होल्ड पर रखते हैं। दिमाग की स्पीड बढ़ाने के लिए ये भी होल्ड पर रखते हैं। दिमाग को तनाव मुक्त रख अधिक कार्य करने के लिए, तो तनाव मुक्त तो दिमाग इससे नहीं होता स्पीड बढ़ा देने से, इसलिए यह विकल्प हो जाता है पूरी तरह गलत। और हमने रखे हैं तीन विकल्प होल्ड पर। फिर से एक बार प्रश्न पढ़ते हैं, दिमाग पर स्पीड का इंजन क्यों लगाया जाता है? अमेरिका से प्रतिस्पर्धा करने के लिए, दौड़ने की गति बढ़ाने के लिए। ये दोनों ही लगते हैं अब गलत, क्योंकि गहरे अर्थ में यही बात सही है कि दिमाग की स्पीड बढ़ाने के लिए, दिमाग से तेज गति से काम लेने के लिए दिमाग में स्पीड का इंजन लगाया जाता है। अनंत काल के विस्तृत होने का क्या कारण था? समय व्यतीत नहीं हो पाने के कारण, गलत। लेखक के बोर होने के कारण, नहीं, लेखक तो बोर नहीं हो रहे थे वहां पर। लेखक केवल वर्तमान के बारे में ही सोच रहा था, सही है, क्योंकि आकाश का दूसरा नाम अनंत है, गलत। एक बार फिर प्रश्न को देखते हैं, अनंत काल के विस्तृत होने का क्या कारण था? तो ये करते हैं गलत और ये होता है सही विकल्प। लेखक केवल वर्तमान काल के बारे में ही सोच रहा था। प्रश्न क्रमांक नौ, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्पों का चयन कीजिए। अब यह दूसरा गद्यांश है। वामीरो के रुदन स्वरों को सुनकर उसकी माँ वहां पहुंची और दोनों को देखकर आग बबूला हो उठी। सारे गांव वालों की उपस्थिति में यह दृश्य उसे अपमानजनक लगा। इस बीच गांव के कुछ लोग भी वहां पहुंच गए। वामीरो की मां क्रोध से उफन उठी। उसने ततारा को तरह तरह से अपमानित किया। गांव के लोग भी ततारा के विरोध में आवाजें उठाने लगे। यह ततारा के लिए असहनीय था। वामीरो अब भी रोई जा रही थी। ततारा भी गुस्से से भर उठा। उसे जहां विवाह की निषेध परंपरा पर क्षोभ था, वहीं अपनी असहायता पर खींच भी। वामीरो का दुख उसे और गहरा कर रहा था। उसे मालूम न था कि क्या कदम उठाना चाहिए। अनायास उसका हाथ तलवार की मूठ पर जा टिका। क्रोध में उसने तलवार निकाली और कुछ विचार करता रहा। क्रोध लगातार अग्नि की तरह बढ़ रहा था। तो यह है पठित गद्यांश जो कि प्रेम कथा ततारा वामिरो से लिया गया है। अब हम इसके प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से निर्देशानुसार सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। प्रश्न एक है, गद्यांश में क्रोध और अग्नि की तुलना क्यों की गई है? पहला विकल्प है, क्रोध और अग्नि दोनों ही बड़े गर्म होते हैं। ठीक है, क्रोध और अग्नि दोनों पर ही नियंत्रण कठिन है, ज़्यादा सही लग रहा है। ततारा का स्वभाव बहुत गुस्से वाला था, गलत है।
वह बहुत विनम्र स्वभाव का था। उस वक्त परिस्थितियां ऐसी हो गई थी कि उसे गुस्सा आ गया। वामिरो की माँ और ततारा दोनों ही गुस्से में थे। ये भी गलत विकल्प है। तो हमने दो विकल्प रखे हैं होल्ड पर। फिर से एक बार प्रश्न पढ़ेंगे। गद्यांश में क्रोध और अग्नि की तुलना क्यों की गई है? क्रोध और अग्नि दोनों ही बड़े गर्म होते हैं। क्रोध और अग्नि दोनों पर ही नियंत्रण कठिन है। तो दूसरा विकल्प हो जाता है ज़्यादा सही और पहले विकल्प को कर देते हैं हम गलत। तो इस तरह से दूसरा विकल्प होगा क्रोध और अग्नि दोनों पर ही नियंत्रण करना कठिन है। ततारा को गुस्सा क्यों आया? वामिरो की मां ने ततारा से झगड़ा किया? नहीं। उसे विवाह की निषेध परंपरा पर क्षोभ था। ये तो सही है। वामिरो अब विवाह के लिए तैयार न थी, यह भी गलत है। वामिरो ने ततारा की सहायता नहीं की, यह भी गलत है। तो सही उत्तर है कि उसे विवाह की निषेध परंपरा पर क्षोभ था, अर्थात उस परंपरा को लेकर वह बहुत दुखी था। वामिरो की मां को दृश्य अपमानजनक क्यों लगा? मां को गांव के समक्ष अपमान महसूस हुआ, ठीक है। मां को वामिरो के लिए ततारा पसंद नहीं था, यह गलत है। मां गांव की परंपरा से बंधी थी, ये भी ठीक लग रहा है। मां वामिरो से बहुत प्यार करती थी, यह गलत है। प्रश्न है, वामिरो की मां को दृश्य अपमानजनक क्यों लगा? दृश्य तो दृश्य अपमानजनक लगने का कारण यह था कि पूरे गांव के समक्ष उनका अपमान हो रहा था। तो माँ गांव की परंपरा से बंधी थी, यह गलत है। यह हो जाता है सही कि माँ को गांव के समक्ष अपना अपमान महसूस हो रहा था। ततारा वामिरो कथा समाज की किस समस्या की ओर ध्यान इंगित करती है? जाति प्रथा, होल्ड पर रखते हैं। बेमेल विवाह गलत है। विवाह के परंपरागत नियम ठीक है। बाल विवाह भी गलत है। तो हम बात करते हैं कि ततारा वामिरो कथा समाज की किस समस्या की ओर इशारा करती है? जाति प्रथा नहीं, विवाह के परंपरागत नियम, यस। तो इस तरह विवाह के परंपरागत नियम यहाँ पर उन दोनों के आड़े आ रहे थे। तो यही है यहाँ सही विकल्प, विवाह के परंपरागत नियम। अगला प्रश्न है, आग बबूला हो उठने का क्या तात्पर्य है? आग बबूला हो उठना मुहावरा है। अत्यधिक क्रोध आना, ठीक है। आग की प्रचंड लपटों की तरह लहराना गलत है। बच्चों की चिंता करना गलत है। बहुत परेशान हो उठना गलत है। तो सही उत्तर है इसका अत्यधिक क्रोध आना।
तो यह था साहित्य सौंदर्य का वीडियो जिसमें हमने जाना साहित्य पर आधारित बहुविकल्पी प्रश्नों को किस प्रकार हल किया जाए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।